जैसरी कृष्णा दोस्तों आज से करीब 3-4 पहले मैंने वीडियो बनाया था ब्यदान्तु सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट पे उसके बाद में कई सारे कमेंट आए बहुत सारे लोगों ने बोला I am selected इस टाइप से मुझे कमेंट रिसीब हुए है अब कल साम की बात है एक सस्क्राइवर ने में बोला कि भाई मैंने सलेक्शन हो चुका है उनको कुछ इस टाइप से मेल यहाँ पे आया है जो कि आप यहाँ स्क्रेंड पे देख सकते हो एक और मेल आया है गाइडलाइन से रिलेटेड यहाँ पे एक PDF में गाइडलाइन मिल गया अगर इसको ओपेन करें तो आपको देखने को क्या मिलेगा तमाम गाइडलाइन जो मैं ने आपको यूटूब वीडियो में बताया था इसमें आप देखो गे तो पर एक कोशन पर आपको एक गाइडलाइन वाला फॉर्म मिलेगा लास्ट में आपको क्या है कैडिनेट सिंगनेचर का एक आप्शन है आपको डिजिटली इस पर कर दना है सिंगनेचर बेटर के लिए आप क्या कर सकते हो हर एक पेज़ पर डिजिटली सिंगनेचर कर दना है और जिस मेल से आपको या उसको कर देना है forward अब good news क्या है कि बेदान्तु अभी urgent hire कर रही है subject matter expert को अभी large number में इसके लिए आपको अलग से form fill करना होगा जो last time form बताये थे ओफ फिल करने से काम नहीं चलेगा तो form को कैसे fill करोगे detail में बताएंगे लेकिन सबसे पहले बता देते हैं उनको subject matter expert है क्या जिनको नहीं पता है तो दोस्तो बेदान्तु एक तरह का online learning platform में student आते हैं online classes के लिए एक teacher एक time पे लाखो बच्चों को online यहाँ पर पढ़ा जते हैं classes के दौरान होता क्या है कि एक student के मन में एक एक doubt भी है minimum एक दो doubt भी है तो उसके बाद आप देखो कि हर student का doubt मिलाकर के लाखो doubt यहाँ पर आ जाते हैं जो कि teacher यहाँ पर solve नहीं कर पाएगा इसी के solution के लिए online learning platform वाले क्या करते हैं subject matter expert hire करते हैं जिनका काम सीर फर सिफ उनको question मिलेंगे और question का answer करना और कुछ भी नहीं यहाँ पर होता क्या है कि student के मन में कोई भी doubt हो कोई भी question हो जिसका answer उसको नहीं पता है या फिर वो solve नहीं हो रहा वो क्या करेगा simple सा photo click करेगा और learning platform में send कर दे करना उसका answer आपको provide करना student को और पर एक answer पर आपको यहाँ पर 25 रुपय तक मिलते हैं तो new वाला form कैसे fill करना है पूरी detail में बताने वाले सबसे पहले आपको आ जाना वेजानतु के official website पर जहां कुछ इस type का interface आपको देखने को मिलेगा don't worry नीचे description box में भी आपको यह वा सबसे first में आपको करना क्या है तिरी बार पे आपको click कर देना है उसके बाद आप देखोगे नीचे में तो आपको एक section देखने को मिलेगा more का just आपको कर देना है इस पे click इस पे क्लिक करने के बाद और नीचे आ जाओगे तो आपको एक section देखने को मिलेगा carrier का जो की third last है आप देख सकते हो second last become a teacher का है अगर आप teacher बनना चाहते हो वेदानतु पर तो यहां से बन सकते हो उसके लिए भी एक separate video बना दिया हूँ जिसका link नीचे description box में दे दिया carrier वाला section आपके सामने में open हो जाएगा जहां सारा detail आप देख सकते हो नीचे में about us में total detail आपको मिल जागा कितने लोग को job मिले हैं क्या value available है इनका जो भी total कूछ आप यहां पे देख सकते हो अभी आपको क्या करना है अभी आ जाना है नीचे में साध आप इस page पे पहले आए होगे अगर आप हमारा video continue देखते हो तो अभी क्या आ जाना है नीचे में नीचे में आ जाओगे तो second last option अभी आप देखोगे तो freelancer doubt expert यहां पे new column add हो गया जो कि पहले नहीं था अभी यह वाला position यहां पे आ गया जो कि urgent requirement कर रही है लेकिन इसका form fill करना थोड़ा ज्य detail पर click इस पर click करने के बाद में देखोगे तो उपर में वाय जोइन बैदानतू इसका सारा detail आपको मिल जागा और नीचे आज आगा तो about the role आपको यहां पे करना क्या है वो सारा कुछ देखने हो मिल जागा subject matter expert से लिए टोटल कुछ यहां पर आपके सामने में question रहेंगे और उसका answer आपको देना सिर्फ और सिर्फ कैसे दोगे ओभी आगे बताएंगे अभी इतना जान करको सिर्फ आपको वहां पे answer देना और उसको send कर देना student के पास में ओ student आपको rating देती है और उस rating के according आपको यहां पे पैसा मिलेगा जितना अच्छा rating रहेगा उतना आपको देखने को मिलेगा जश्ट कर दना है इस पर क्लिक करते ही आपके सामने में Google form open हो जागा उपर में देखलो साफ साफ लिखा हुआ है और नीचे में आ जाओगे तो doubt expert और नीचे में सारा detail आप यहां पे देख सकते हो अब इस form को कैसे fill करोगे तो नीचे आ जाते है यहां पे सबसे first में basic सा information आप से मांग रहा है जैसे email id, doubt expert name आप अपना नाम यहां पे डाल देना email id डाल देना third option आप देखोगे यहां पे तो आप से पूसरा कुछ category जैसे हम इस पे click करें तो यहां पे आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे option अगर आप पहले से बेदान्तू पे work कर रहे हो कोई OTO teacher हो या फिर other कुछ हो तो उसमें आप select कर सकते हो या फिर पहले काम किये थे दो साल पहले तो एक स्तोर पे भी आप यहां पे select कर सकते हो अगर बेदान्तू में अभी तक कोई भी job नहीं पहले किये हो या भी भी नहीं कर रहे हो तो उस condition में non बेदान्तू को आपको करना है यहां पे select ठीक है फिर और नीचे आ जाएंगे तो choose the primary subject यहां पे आपका subject पूछ र है वह आप select कर लेना है फिर यहां पे grade है यहां पे क्या है कि आप 6 से लेकर के 10, 6 से लेकर के 13 इस तरह से यहां पे section बाटा हुआ है यहां पे आप अपने according class को कर लेना है select जैसे मैं 6 से लेकर 10 को ही करता हूं select अगर आपको higher करने का मान है तो आप higher class को भी select कर सकते हो फिर नीचे आ जाते हैं नीचे आने के बाद में आप से पूछ रहा है आप किस board के question को solve करोगे तमाम board आपके सामने में CBSE को कर दते है select उसके बाद J init जो ही GMans का question आते हो उसको भी अगर आप solve कर दोगे तो उसको भी आप select कर सकते हो लेकिन अगर आप सोच रहे होगे सिप जो ही रहने देता हूं और किसी को नहीं करता हूं select और नीचे आ जाते हैं यहां पर एक और question पूछ रहा है इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको देखने हो मिलेगा timing आपका schedule आप किस time में फिरी रहते हो उस एक duration को आपको करना है select या फिर आपको लगता है कि आप कभी दीन में फिर रहते हो कभी साम में फिर रहते हो तो उस condition में custom कभी यहां पर option है custom slot भी आप यहां पर ले सकते हो जैसे हम यहां पर क्या है कि सबसे first वाला 8am से 12am हम फिरी नहीं रहते हो सो के उठते हैं 10 बजे तो इसको नेशलेट करते हैं यह वाला option मेरे लिए ज्यादा बेटर है जो 7pm से 11pm हम इसको कर लेते हैं select इसको कर लिए select उसके बाद नीचे आ जाओगे तो यहां पर एक section आपको देखने हो मिलेगा जहां पर complete detail मिलेगा actual में आपको करना क्या जैसे देखो आपको इसको करने के लिए क्या क्या चीज की जरुवत पर देवाली है सबसे फर्स्ट में good lighting condition आपके रूम में अच्छा lighting condition होना चाहिए अगर एक बल्ब लगा हुआ है तो आप क्या करो दो बल्ब लगा लो आपका lighting अच्छा हो जागा दूसरा क्या किसी परकार का background noise नहीं आना चाहिए आप जो बोल रहे हो clear clear room में होना चाहिए third option क्या है कि आपके mobile के लिए एक छोटा सा tripod रखने के लिए mobile रखने के लिए एक छोटा सा tripod आपके पास में होना चाहिए इस सारे चीज अगर आपके पास में नहीं है तो आप direct Amazon से buy कर सकते हो उसका link भी यहा आपके पास में होना चाहिए उसको भी आप Amazon से buy कर सकते हो एफ फॉर सिट जो जे रोक्स पेपर होता है नॉर्मली वह ही ठीक है फिर फाइब के है स्मार्टफोन आपके पास में होना चाहिए जो कि android होना चाहिए और रैम कितना होना चाहिए memory कितना होना चाहिए वो से दोगे don't worry ज्यादा टफ नहीं है जैसे आप यहां पर image solution दे रहे तो जो भी question आ रहा था उसका answer step by step लिख करके फोटो क्लिक करके send कर दो जो कि काफी simple लग रहा था अब यहां पर आपको क्या करना है एक stand जो कि आपका tripod होगा जो mobile वाला उस पर mobile रखना आप मोबाइल र चाहिए और मुह से बोलके उसको explain कर सकते हो जितना अच्छा explain करोगो उतना अच्छा आपको यहां पर rating मिलेगा फिर क्या इसको I accept and agree पर आपको click कर दना है किसी परकार का or doubt हो या फिर कुछ हो तो यहां पर remark if any तो इस पर आपको कर दना है उसमें आप लिख सकते हो ठीक है फिर यहां पर एक question पूछ रहा how would you like to work on doubt app just आपको इस पर click करना है part time में करोगे या फिर daily flexible time में करोगे hourly basis पर यहां पर दो तोरा का work आपको मिलेगा आप part time में कर सकते हो मतलब free हो जब चाहो तब आपके सामने question आ है जब उसका answer दे दिए बिलकुल free हो independent हो freelancer हो और daily flexible time में क्या है कि आप एक time fix करना होगा आपको दो गंटा चार गंटा उस time में आपको question आए चाहे नहीं है आपको वहाँ पर बैटना ही होगा आपको क्या कि अगर एक question आए तो उसका answer आपको देना ही पड़ेगा इसमें क्या जो part time के रूप में आप जितना ज्यादा answer दोगे उस question को solve कियो हो या नहीं हो गंटा में अगर एक भी question आएगा और उसका answer आप दीवे तो भी आपको उतना ही मिलेगा और 10 question आएगे 2 घंटा में तो भी आपको उतना ही मिलेगा लेकिन flexible hour में क्या है कि आपको यहाँ पे question का answer देना ही पड़ेगा आप independent नहीं रहोगे part time में बिलकुल भी freelance हो ठीक है यह दोनों में से आप अपने according किसी एक को कर लेना है select फिर और नीचे आ जाएंगे तो आपको तमाम detail देखने को मिलेंगे एक question पर आपको कितना देता है ब्यदानतू जैसे आप देख सकते हो अगर आपका rating 4 से 5 के बीच में है मतलब 4 से नीचे है 5 में तो आपको देखने हो मिलेगा 6 से 10 क्लास के question के लिए आपको पर एक question पर 5 रुपए मिलेंगे वही 11-12 के लिए 10 रुपए मिलेंगे अगर आपका rating 4-5 से बीच में अच्छा rating आपको मिल रहा तो 6 से 10 क्लास का कोई भी subject के लिए उस question का solve करते हो तो 13 रुपए मिलेंगे पर एक answer पर वही 11-12 के लिए आपको 13 रुपए मिलेंगे पर एक answer पर देख सकते हो सारा detail आपके सामने में Just I accept पर कर देना है click और नीचे आ जाना तो यहाँ पर work daily flexible day इस type से आप से पुछरा डे के बारे में इस पर click करना क्लिक करने के बाद में अपना एक schedule यहाँ पर select कर लेना अगर sure नहीं हो तो I am not sure इस पर कर सकते हो select फिर यहाँ पर आपसे आपका mobile number मांग रहा simple सा इस पर click करना और अपना mobile number देना है mobile number देने के बाद में नीचे में आ जाओगे तो secondary subject आपसे पूछ रहा इन केस अगर आप math से पहले subject कियो math का कोई भी vacancy अभी नहीं हुआ full हो गया तो फिर आपको second subject के लिए किसके लिए hire करें तो इस पर click करके हम simple सा क्या करते हैं chemistry को यहाँ select कर लेते हैं फिर यहाँ पर secondary grade पूछ रहा है secondary grade अगर आपको नहीं select करना तो इनने भी directly कर सकते हूँ जैसे मैं यहाँ पर इनन कर देता हूँ फिर last में आ जाता है यहाँ पर यहाँ पर एक test होने वाला है बहुत ही द्यान से देखो एक column आपके लिए बहुत ज़्यादा important है यह test वाला column है आपके सामने question रहेंगे उसका answer आपको अभी submit करना है आप question क्या है वो भी आपको यहाँ पर बता जते हैं कैसे उसको solve करोगो वो भी आभी आपको बता जते हैं just यहाँ पर questionnaire step से एक blue color का देखने को मिलेगा अगर हम इस पर click करें तो इस पर click करने के बाद आप देखोगे तो आपके सामने में कुछ step से एक page open हो जागा देख सकते हो उपर में तमाम content grade 11 से 13 तक grade 9 से 10 तक grade 6 से 8 तक इस तरह से आपको यहाँ पर subject और class यहाँ पर mention किया हुआ है जैसे मैं यहाँ पर math को कर लता हूँ select grade 6 से 8 तक इसको कर लिए select तो आपको देखने को मिले है क्या science का question है 6 से 8 तक एक को दो question है देख सकते हो दोनों question किया थोड़ा दुनला है अगर आप google drive में open करोगे तो आपको clear question देखने को मिल दागा यहाँ पर थोड़ा दुनला देखने को मिल दागा फिर math के लिए देखोगे तो math के लिए यहाँ पर question क्या है देख सकतो last में simplification है यहाँ पर देख लो 3x plus 4 minus x plus 1 divided by 5x minus 3 is equal to 2 by 3 तो x का value क्या होगा simple सा यह वाला question है आपको इसी question को solve करना है explain करना वीडियो में और उसको upload करना है ठीक है यहाँ पर आपका test भी हो चुका है complete urgent requirement है इसलिए test कोई भास्ट नहीं होने वाला simple shortcut में आपसे यहाँ पर test लिया जा रहा इसको आप solve करना उसको आपको कहाँ upload करना यहीं पर आपको upload करना है ठीक है यहीं पर आपको add file का एक option मिल रहा है इसी पर आपको click करना और यहाँ पर आपको upload करना upload करने के बाद आपको नीचे में submit का button मिल जाता है adjust करना है इस पर submit उसके बाद आपका application हो जाएगा submitted apply करने के बाद में आपका सारा detail जो आपने question solve किया है और आपने जो भी detail फिल किया है सारा question चला जाएगा बेदांतुक है HR के पास में यहाँ पर क्या है कि अभी urgent requirement है उनके पास में एक number है अगर 500 अभी subject matter expert hire करना चाहते या 300 expert hire करना चाहते तो करेंगे ही उतना number तो इसके लिए आप जितना जल्दी से जल्दी apply करो और दूसरी चीज क्या है कि जितना अच्छे तरीके से आप questions solve करो जितनी अच्छे तरीके से form को fill करो जैसे मैंने आपको बता है वह इसे जितना अच्छे से fill करोगे और जितना जल्दी करोगे उतना जल्दी आपका यहाँ पर selection हो जाएगा selection होने के बाद आपको mail आएगे guideline वाला form आएगा जैसे आज starting में मेरे subscriber को आया जो मैंने आपको बता है उसको fill करना है और fill करने के बाद में same forward करना है फिर आपको एक ID password मिल जागा ID password का क्या करोगे play store पे एक application है बेदान्तू doubt expert टाइप का यह वाला application आपको इसको install करना और वो link भी फिर क्या आपके सामने में line से question आना चालू हो जाएंगे दो चीज़ो starting में आपको बताया एक की आपको flexible hour वाला और दूसरा part time वाला तो आप देख ले ना कौन सा आपने select किया उसी के according आपको question solve करना रहेगा और जितना ज्यादा question solve करेगे उतना ज्यादा आपके earning होगे दोस्तो student के लिए सबसे best subject matter expert में work करना क्योंकि यहाँ पर आपका पढ़ाई के साथ-साथ earning होता है सोचो जिस class में आप पढ़ रहे हो उस class के या फिर उसके नीचे class के question आपको मिल रहे है उसका answer देने पर आपका revision भी हो जा रहा आपकी knowledge भी बढ़ रहे है और साथ ही साथ आपके pocket money भी मिल रहे है एक दो रुपए नहीं अगर minimum आपको 5 रुपए भी per question पर मिल रहे है 10 question solve कर रहे हैं तो 50 रुपए मिल गए डेली का 50 question solve कर रहे है तो डेली अड़ाई 100 रुपए आपको ऐसे ही मिल रहे है पढ़ाई के साथ साथ इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी doubt हो तो आप comment करके मुझे बता सकते हो कोई other demanding video चाते हो तो भी comment कर सकते हो तो दोस्तो बीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो इसी टाप से online earning करने के लिए हमारे चैनल को subscribe करके bell not इसके अलावा आपके मन में कोई भी doubt हो तो आप comment करके मुझे बता सकते हो कोई other demanding video चाते हो तो भी बता सकते हो तो दोस्तो बीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe करके bell notification को all कर देना इसी टाप से online earning करने के लिए तो दोस्तो मिलते हैं नेक्स बीडियो में रादे रादे